द्रियोधन की मृत्तिव के बाद उसकी पत्नी भानुमती का क्या हुआ पांडों ने अपने सत्रू की पत्नी के साथ क्या किया था क्या उसकी मृत्तिव हो गई थी या फिर उसने किसी के साथ विवाह कर लिया था जानने के लिए इस वीडियो में अंध तक जरूर बने रहें दोस्तो महा भारत युद्ध की असल वज़ा द्रियोधन के बारे में तो हम सभी जानते हैं लेकिन क्या आप द्रियोधन की पत्नी भानुमती के बारे में जानते हैं हो सकता है आपने इनका नाम सुना होगा लेकिन क्या आप यह बात जानते हैं कि उस समय की सबसे सुन्दर इस्त्री भानुमती का विवा द्रियोधन के साथ हुआ था दोस्तो आपको जानकर हैरानी होगी कि द्रियोधन की मृत्ति के बाद भानुमती का क्या हुआ और आज भी भानुमती के नाम से दुनिया में या कहवत है इट कहीं की कहीं का रोडा मसूर क्यों है दोस्तों कवरों और पांडों के अलावा भी महाभारत के कई ऐसे पात्र हैं जो आज भी पुरी दुनिया में मसूर हैं लेकिन इन नामों के बीच में मसूर महाभारत के खलनायक कहे जाने वाले ग्रियोधन की पत्नी लगता है कहीं खो गई है। दुनिया के ज्यादातर लोगों को भानुमती के बारे में पता ही नहीं है। और कुछ लोग जानते भी हैं तो उन्हें सिर्फ भानुमती का नाम ही पता है। लेकिन आज के इस वीडियो के बाद आप लोग भानुमती के बारे में अच्छे से जान जाओगे। भानुमती कमबोज के राजा चंद्रवर्मा की पुत्री थी। उस समय पूरे भारत में द्रोप्ती की सुन्दर्ता की चर्चा होती थी। सुन्दरता के मामले में सबसे पहला नाम द्रोक्ती का ही आता था और सुन्दरता के मामले में दूसरा नाम किसी का आता था तो वह थी कमबोज की राजकुमारी भानुमती सिर्फ अपनी सुन्दरता ही नहीं बलकि अपने ग्यान और अपनी बुद्धी अपनी ताकत के लिए भी जानी जाती थी भानुमती जब बड़ी हुई तो बड़े बड़े राजा राजकुमार उनसे विवा करके उन्हें अपनी पत्नी बनाने की इच्छा रखते थे भानुमती के विवा के लिए राजा चंद्रवर्मा ने एक स्वयंबर का आयोजन किया जिसमें दुनिया भर के राजा राज कुमार उस स्वयंबर में उपस्तित हुए अपनी सुन्दता से सभी का दिल जीतने वाली भानुमती का दिल मन ही मन अर्जुन को चाहता था भानुमती की उम्मीद थी कि अर्जुन भी स्वयंबर में आएंगे और वह उन्हें अपना पती चुननेंगी लेकिन अर्जुन किसी कारण वस उस स्वयंबर में नहीं पहुँच पाए भानुमती वरमाला लेकर स्वयंबर में आ गई और एक से बढ़कर एक पुरसों के सामने से होकर गुजरने लगी लेकिन उनकी नजरे जिसे ढूंड रही थी वह उस स्वयंबर में नहीं थे इस स्वयंबर में द्रियोधन भी आया हुआ था द्रियोधन पहली नजर में ही भानुमती पर मोहित हो गया और उसने भानुमती को हर कीमत पर अपनी पतनी बनाने का फैसला कर लिया लेकिन जब भानुमती द्रियोधन के पास आई दिरियोधन की इस हरकत से स्वयंबर में आये हुए दूसरे राजा और राजकुमारों ने दिरियोधन का विरोध किया इसके बाद दिरियोधन ने इन सभी को चुनोती देडाली कि इन में से किसी ने भी उनके मित्र करण को पराजित कर दिया तो वा भानुमती को छोड़ देंगे लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ तो वा भानुमती से विवा रचा कर उसे अपने साथ हस्तनापुर ले जाएंगे करण दिरियोधन के ब्याहद खास मित्र थे इसलिए उन्होंने अपनी मित्रता को निभाने के लिए इसमें भी दिरियोधन का साथ दे रहे थे भानुमती से विवा की इच्छा रखने वाले सभी योधाओं ने एक एक करके करण को चुनोती दी और करण ने सभी को पराजित कर दिया अंत में करण को जरासंद ने भी चुनोती दी करण और जरासंद में काफी लंबा यूद चला लेकिन अंत में करण ने जरासंद को भी पराजित कर दिया करण से मिली हार जरासंद के लिए जीवन की पहली हार थी सभी को हराने की खुसी में द्रियोधन ने अपने मित्र को माल अब दिरियोधन का विरोध करने वाला कोई नहीं बचा था जिसके बाद दिरियोधन भानुमती को लेकर हस्तनापुर आ गया दिरियोधन के इस हरकत से राजा चंद्रवर्मा काफी दुखी हुए और भानुमती भी इस गटना क्रम से काफी दुखी थी हस्तनापुर आने के बाद दिरियोधन ने भानुमती से विवा रचा लिया भानुमती अपने साथ एक अपनी अतियंत सुन्दर सहली को भी लेकर आई थी भानुमती की सहली उनकी ब्यहदी खास थी और वा उसे खुद से कभी दूर करना नहीं चाहती थी तो दिरियोधन ने अपनी पत्नी की प्रिय शकी का विवा अपने मित्र करण से करा दिया भानुमती कुछ दिनों तक तो दिरियोधन से नाराज रही फिर उन्होंने दिरियोधन को अपना पति सुईकार कर लिया और फिर दोनों पत्री पत्नी की तरह साथ रहने लगे भानुमती सुन्दर और बुद्धिमान होने के साथ साथ अपने पती दिर्योधन की तरह ही ताकत वर भी थी कहते हैं कि भानुमती कुष्टी की माहिर खिलाडी थी सती पर्व के अनुसार भानुमती खेल खेल में ही अपने पती दिरियोधन के साथ कुस्ती खेला करती थी और कई बार भानुमती ने अपने पती दिरियोधन को कुस्ती खेल में हरा भी दिया था कुछ समय बाद भानुमती ने जुलवा बच्चों को जन्म दिया इसमें से एक पुत्र और एक पुत्री थी पुत्र का नाम लक्षमण और पुत्री का नाम लक्षमणा रखा गया एक राजकुमारी और एक राजकुमार की तरह दोनों की परवरिस हुई अब जब दोनों बड़े हो गए तो दिरियोधन ने संसकार रूप की तरह दोनों के व साथ अपनी मित्रता को रिष्टेदारी में बदलना चाहता था। इसलिए उसने अपनी पुत्री लक्षमणा का विवा करण के पुत्र विशुसेन के साथ तैंग कर दिया। द्रियोधन ने लक्षमणा के स्वयंबर का आयोजन किया स्वयंबर में दूर दूर से छत्रियों को बुलाया गया लेकिन स्वयंबर से पहले ही द्रियोधन या तै कर चुका था कि लक्षमणा सिर्फ विशुसेन की पत्नी बनेगी सभी की खुसी भी इसी में थी स्वयंबर बस दुनिया को दिखाने के लिए रखा गया था इस स्वयंबर में स्री कृष्ण के पुत्र साम भी आये हुए थे लक्षमणा की सुंदरता के चर्चे सुनकर साम उस पर मोहित हो गये थे और उनसे विवा करना चाहते थे लेकिन इस स्वयंबर में पहले ही आते था कि लक्ष साम्भ को या बरदास्त नहीं हुआ यहां द्रियोधन की बेटी के साथ ठीक वैसा ही हुआ जैसा कभी उसने भानूमती के साथ किया था साम्भ ने बल पूर्वक लक्ष्मना से अपने गले में वर्माला पहन लिया साम्भ के इस हरकत से द्रियोधन गुसे में आ गया और उसने गुसे में आकर साम्भ को बंदी बनाकर कारागार में डाल दिया साम को बंदी बनाए जाने की खबर जब स्री कृष्ण के बड़े भाई बलराम को पता चली तो वा गुस्य में आग बबुला हो गए और उन्होंने द्रियोधन से इसका बदला लेने का फैसला किया बलराम द्रियोधन पर प्राहर करने के लिए उसके पास आने लगे लेकिन यहां द्रियोधन बलराम से युद्ध नहीं करना चाहता था इसलिए उसने क्रश्ण भक्त अपनी पत्नी भानुमती से इस समस्या का समाधान निकालने के लिए आग्रह किया बुद्धिमान भानुमती ने बलराम से बात चीत में फैसला सुल्धा लिया और फिर भानुमती लक्षमरा और साम्ब का पूरी रिती रिवाद से विवा करवा दिया गया और फिर महाभारत युद्ध के समाप्थ होने के बाद भानुमती ने कुछ ऐसा किया जिसके लिए उसका नाम हमेशा के लिए अमर हो गया महा भारत युद्ध में दोनों पक्षो को भारी नुकसान धेलना पड़ा था जिसका आभास दोनों ही पक्षो को था उस समय एक एसी प्रता थी कि अगर दोनों पक्षो के बीच में विवा हो जाए तो दोनों पक्चों के बीच में दुस्मनी हमेशा के लिए खत्म हो जाती है भानुमती ने दोनों पक्चों की दुस्मनी को खत्म करने के लिए अरजुन से विवा करने का फैसला किया अरजुन भी इस विवा के लिए तयार हो गए फिर अर्जुन और भानु मती विवा के बंधन में बंद गए